दोस्तो अगर आप लोग एक यूटूबर हैं, तो फ्रेंज आपको पता होगा कि अगर आपको अपने यूटूब चैनल को मोनटाइज करना है और वो भी सोर्स वीडियो के जरिये, तो आपके अपने यूटूब के चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर्स और लास्ट 90 दिन के अंदर आपके सोर्स वीडियो पे 10 million views complete हो जाते हैं, तो फ्रेंज आप अपने यूटूब चैनल को मोनटाइज के लिए अपलाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे यूटूबर्स को यानि बहुत सारे creators को एक बहुत बड़ी problem आ रही है, problem दोस्तो यह हो रही है उनके जा रहा है, तो दोस्तों मेरी आज की इस वीडियो को ध्यान से देखना, और आज की इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि आपके वीडियो पे हजारों में, लाखों में और मिलियन में views आने के बावजूद भी, उस views आपकी monetization time में count क्यों नहीं हो रहे हैं, इसके क्या regions ह और ये भी मन दोस्तों आपको बताऊंगा कि किस टाप की वीडियो, आप short वीडियो अगर आप upload करेंगे, तो आपका short channel जो हाना monetize नहीं होगा, तो वीडियो काफी informative है, इसलिए वीडियो को ध्यान से सुना, ताकि सब कुछ चीज आपको अच्छे से समझ में आ जाए, तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि मैं अपने channel पर जो भी जानकारी देता हूं, ट्रस्टेबल जानकारी देता हूं, फेक नीज नहीं देता हूं, और अधिकांस आपको लाइप प्रूप दिखाता हूं, और वही चीजे मैं आपको अच्छे से explain करके बताता हूं, तो Ineligible Shorts Views, यानि दोस्तों वह Views जो Ineligible होते हैं, अगर इस टाइप की वीडियो आप अपने channel पर अपलोड करेंगे, यानि उस वीडियो से आपका channel monetize ही नहीं किया जाएगा, अब ध्यान से सुनदा, मैं एक एक चीज पढ़के आपको explain करके बताऊंगा, ठीक है दोस्तों, तेहां पर सबसे उपर लिखा हुआ है, for the purposes of calculating payments, YouTube won't count views of sorts where views are ineligible, YouTube का कहना कि मा लिजे कोई ऐसा content बनाते हैं, यानि ऐसी कोई short वीडियो अपलोड करते हैं, जो कि payment के लिए है ही नहीं, यानि फ्रेंस वह वीडियो monetize नहीं हो सकती है, तो दोस्तों उस वीडियो पे जितने वीडियो अगर आप अपने चनल पे short में upload करेंगे, तो उसका view count नहीं किया जाएगा, ध्यान से सुनना, कौन-कौन सा है यहां पर, ठीक है, सबसे उपर लिखा हुआ है, non-original source, ठीक है, अगर कोई ऐसे वीडियो है, जो कि original source नहीं है, तो उसका view count नहीं किया जागा, और ध किसी movies का part हो सकता है, Bollywood, Hollywood movie का part हो सकता है, या किसी TV serial का show हो सकता है, उस part को आपने बिना कोई उसमें editing किये, और उसमें कोई अपना कोई value add नहीं किया, direct आप upload कर दे रहे हैं, तो दोस्तों, वह views जो हना, ineligible हो जाएगा, उस पे चाहिए आपके हजारों में, लाखों में, million में views आए, वह views monetization tab में, आपका वहाँ पर count नहीं किया जाएंगे, add नहीं किया जाएंगे, ठीक है, इसका लवाई यहाँ पर बता रहा है, re uploading other creators content from YouTube, और other platform, और company session with the original content added, दोस्तों, YouTube का यहाँ पर साब साब करना है, माली जो कोई ऐसा content है, जो कि किसी YouTuber ने already YouTube पे upload करके parts को लेकि आप अपने channel पे upload कर देते हैं, तो भी दोस्तों, वह views count नहीं किया जाएगा, ineligible हो जाएगा, इसके लवा YouTube का काना है कि माली जो कोई ऐसी वीडियो है, जो कि YouTube से आप नहीं ले रहे हैं, किसी और social media platform से ले रहे हैं, जैसे कि माली जो आप Instagram से ले रहे हैं, Facebook से ल होंगे कि हजारों में लाखों में views आ रहे हैं, लेकिन हुआ monetization tab में add नहीं किया जाएगा, count नहीं किया जाएगा, ठीक है, तो यहाँ दोस्तों एक चीज मैंने बता दिया, अब यहाँ पे दूसरा चीज YouTube कह रहा है, ध्यान से सुनना, artificial और fake views of sorts, such as from automated click or scroll boards, दोस्तों इस ध्यान से समझना, जैसे दोस्तों YouTube का कहना artificial means होता है, एक तरीके से नकली और fake, fake means होता है, गलत वीज, यानि नकली और fake views भी, यहाँ पे short video अगर आप अपलोड करते हैं, तो भी count नहीं होगा, अब इसको थुरा समय detail में explain करता हूं, artificial और यहाँ पे नकली जैसे boards तरीके से जैसे दोस्तों बहुत सारे लोगोते न, देखेंगे कि long video पे watch time बढ़ाने के लिए multiple id से अपने ही वीडियो को बार बार चलाते हैं, तो दोस्तों कहीं न कहीं वह watch time count हो जाता है, लेकिन माली यह कोई ऐसे वीडियो आप चला रहे हैं, जैसे short video आप चला रहे हैं, जिसको प्ले करके छोड़ जा, वह दिन रात चली जा रहे हैं, उस पे कोई भी activity नहीं हो रहे हैं, न उस वीडियो पर like का रहा है, न कमेंट्स आ रहा है, तो youtube उसको robot तरीका मानता है, बोर्ट तरीका मानता है, तो ऐसे वीडियो पर जितने भी वीडियो जाएंगे, वह monetization time में count नहीं किया जाएंगे, यानि वह एक तरीके से fake views हो जाता है, artificial views हो जाता है, नकली views हो जाता है, ठीक है, तो ऐसे views भी अगर इस तरीके से आप उस पे views लाते हैं, तो वह monetization time में add नहीं किया जाएंगे, count नहीं किया जाएंगे, इसके लवाँ हैं पर तीसरा चीज है, ध्या इसा content है, जो कि आपके advertiser friendly content guidelines को follow नहीं करती, यानि add suitable video नहीं है, तो अभी दोस्तों उसका views जो हना ineligible हो जाएगा, वह views आपके monetization time में count नहीं किया जाएगा, add नहीं किया जाएगा, इसको थोड़ा से दोस्तों मैं detail में आपको explain करता हूं, ध्यान से सुना, जैसे दोस्तो तो बहुत सारे लोग होते हैं, अपनी short video नहीं बनाते हैं, वो क्या करते हैं, अपनी फोटो या friends कोई family की photo या friends की photo को बहुत सारे फोटो के इकठा करके slide show की video बना देते हैं, या friends बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं, जो कि famous actor, actress की, और किसी अलग से picture को लेके, google image वगरा लेके slide show की video बना के उसको upload कर देते हैं, या उसमें background में गाना, music लगा के उसको upload कर देते हैं, तो friends वह video होती है, add suitable नहीं होती है, यानि advertiser friendly content guidelines को follow नहीं करते हैं, वो monetize नहीं हो सकती, तो दोस्तों ऐसे video का भी view, वहाँ पे in eligible हो जाएगा, count नहीं किया जाएगा, मैं दोस्तों य editing करके लिख दे रहें, गाना फ्लिक कर दे रहें, DJ का song लगा दे रहें, तो ऐसे video monetize नहीं हो सकती, उसका views count नहीं किया जाएगा, तो इन तरीके से आप समझ सकते हैं, दोस्तों कि आपका views जो हना, वहाँ पे monetize time में क्यों count नहीं हो रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बता रही है, सब कुछ समझ में आ गया, इसके अलावा दोस्तों अगर आपको लगता है, नहीं मेरी video पे genuine views आए, मैंने कल पर सो एक video upload किया, मेरी video पे हजारों में, लाखों में million views आए, उसका views count नहीं हो रहा है, तो मैं क्या करू तो दोस्तों यहाँ आपको बता द फेक तरीके से आपने इसको gain किया है, तो वहाँ पे at नहीं किया जाएगा, तो I hope दोस्तों आज की video मैंने आपको detail में बता दिया, किन किन वीडियो का source views monetization time में count नहीं होता है, वीडियो अच्छी लगी है, तो पसंद आई है, तो वीडियो को like करिए, share करिए, और चैनल प